हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे channel BTEUP Study Point में। और फ्रेंड बात करने वाले हैं पॉलिटेक्निक के entrance exam. जैसा कि दोस्त आप सभी को पता होगा, यहाँ पे आपकी टेस्ट सीरीज है वो आपकी लगातार चल रही थी, लेकिन दोस्त दो दिनों से आपकी जो टेस्ट सीरीज है वो आपका टेस्ट यहाँ पे नहीं हो पा रहा था। लेकिन दोस्त अब से आपको यहाँ पे डेली आपका टेस्ट जो है वो लिया जाएगा। आज का टेस्ट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है, जिसमें दोस्त आपने यहाँ पे थंबनेल से देखा होगा कि यहाँ पे आपका टोटल 16 नंबर का यहाँ पे दे के जाएगा टेस्ट। कैसे देगा दोस्त, यहाँ पे आपका जो रैखिक समीकरण, ध्यान दीजिएगा जो आपका लेसन है रैखिक समीकरण, इस टोटल चैप्टर से आपको 16 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, अर्थात यहाँ पे चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे मैं टेस्ट को दो पार्टों में लूँगा और उन टेस्ट में क्या करूँगा दोस्त, जो आपके entrance exam में क्वेश्चन आते हैं वही क्वेश्चन मैं यहाँ पे टेस्ट सीरीज में लूँगा और उस क्वेश्चन के बारे में एक एक पॉइंट डिटेल से बताऊंगा। तो वीडियो दोस्त आप एंड तक जरूर देखिएगा। और टोटल यहाँ पे आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे आज के टेस्ट सीरीज में। अगर आपने क्वेश्चन को पहले से ही सॉल्व कर रखा है या क्या करिए, कॉपी और पेन लेके अभी से बैठ जाइए दोस्त। जैसे ही मैं आपको क्वेश्चन यहाँ पे बोलूँ तो वीडियो क्या करना है दोस्त, पॉज करना है और तुरंत आपको क्या करना है, क्वेश्चन को कॉपी पे नोट डाउन करके उसको सॉल्व करना स्टार्ट कर देना है। और जैसे ही दोस्त आपका आंसर आ जाए तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा, जिससे दोस्त आपको भी अंदाज़ा लग सके कि आपकी जो तैयारी है वो यहाँ पे किस टाइप की चल रही है। तो चलते हैं यहाँ पे टेस्ट सीरीज को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो ध्यान से समझिएगा, पहला क्वेश्चन है दोस्त, यहाँ पे देखिएगा, फर्स्ट क्वेश्चन है समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस ग्यारह के मूलों का हरात्मक माध्य है, जिसमें दोस्त आपको चार ऑप्शन है। जल्दी से दोस्त वीडियो को पॉज करिए और क्वेश्चन को कॉपी पे नोट डाउन करके इसको सॉल्व करना स्टार्ट करिए। फिर मैं दोस्त इसका करेक्ट आंसर बताऊंगा और फिर बताऊंगा इसको सॉल्व करके कैसे इसका आंसर आया यहाँ पे। तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। तो इसका दोस्त मैं आपको करेक्ट आंसर बता रहा हूँ, आप क्वेश्चन को सॉल्व करते रहिए। जैसे ही आपका आंसर आ जाए तो कमेंट बॉक्स में आंसर करिए। और जिसका यहाँ पे क्वेश्चन आ गया है वो अपना मैच करा ले। इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर है वो आपका बी है, ग्यारह बटे पाँच इसका आंसर होगा। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे बी को आंसर किया है उनका दोस्त यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। और जिसका यहाँ पे मिस्टेक हुआ है वो अपना फिर से मैच करा ले। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका बी होगा। कैसे आया दोस्त, यहाँ पे एक एक पॉइंट के बारे में आपको बहुत ही अच्छी तरीके से बताएंगे। तो जैसा कि दोस्त मैंने आपको बताया था रैखिक समीकरण, इस लेसन में क्या है दोस्त, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल से रिलेटेड ये आपका चैप्टर है, ठीक है। इसमें आपको ए पी, जी पी और एच पी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। इसमें आपको बोल रहा था हरात्मक माध्य, ठीक है, इसके बारे में मैं बताऊंगा। पहले क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, एक एक पॉइंट आप सीखिएगा अच्छी तरीके से। जैसे कि दोस्त अगर आपको इसी टाइप का entrance exam में भी यही क्वेश्चन आ गया तो आप वहाँ पे दोस्त क्वेश्चन को कम समय में आप जल्दी से सॉल्व कर सकेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले क्या करेंगे दोस्त, यहाँ पे मानेंगे जो इसके मूल हैं, किसके दोस्त, ये जो आपका समीकरण दिया हुआ है इसके मूल मान लेंगे दोस्त अल्फा और बीटा हैं। क्या है दोस्त, अल्फा और बीटा हैं। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है दोस्त, अल्फा और बीटा, अल्फा बीटा क्या किए दोस्त, यहाँ पे मूल मान लिया है। इसके बाद हमें करना है अल्फा प्लस बीटा, अर्थात मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल ज्ञात करना है। तो मूलों का योगफल ज्ञात करेंगे। मूलों का योगफल क्या होता है दोस्त, अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना होता है दोस्त, माइनस बी बाई में ए, ठीक है। यहाँ पे दोस्त माइनस बी क्या है, ये आपका माइनस का इलेवन है और ए आपका क्या है, वन है, ठीक है। तो ये आपका जो आया alpha plus beta, alpha plus beta equal to कितना आया यहाँ पे, तो alpha plus beta equal to ten, ठीक है। ये आपका यहाँ पे टेन था, ठीक है। बी की जो वैल्यू थी वो आपकी टेन थी, alpha plus beta equal to ten आ गया। ये आपका मूलों का योगफल आया है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, ये आपका मूलों का योगफल आया है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे मूलों का गुणनफल ज्ञात करना है। तो मूलों का गुणनफल क्या क्या होता है दोस्त, अल्फा बीटा, अल्फा बीटा बराबर क्या होता है, सी बाई में ए। सी की वैल्यू क्या है दोस्त, यहाँ पे इलेवन है और ए की वैल्यू कितना है, वन। तो यहाँ पे इलेवन अपान में वन कर देंगे, अल्फा बीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, इलेवन। अब दोस्त यहाँ पे क्या आ गया, मूलों का योगफल ज्ञात हो गया। मूलों का जो आपका योगफल आया था वो आपका दस आया था और गुणनफल कितना आया था, ग्यारह। अब मुझे क्या करना है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हरात्मक माध्य पूछ रहा है। हरात्मक माध्य क्या होता है दोस्त, हरात्मक माध्य का अगर यहाँ पे वो करें तो हरात्मक माध्य बराबर टू अल्फा बीटा अपान में अल्फा प्लस बीटा। ये क्या होता है, हरात्मक श्रेणी का आपका सीरीज होता है, ये आपका टू अल्फा बीटा अपान में अल्फा प्लस बीटा। अब क्या करेंगे, यहाँ पे अल्फा बीटा और अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू रख देंगे। तो टू इंटू जो हमारा अल्फा बीटा आया था, अर्थात मूलों का गुणनफल कितना आया था यहाँ पे, इलेवन, ठीक है। अब नीचे क्या हो गया, अल्फा प्लस बीटा अर्थात मूलों का योगफल, तो मूलों का योगफल कितना था, दस, ठीक है। अब क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। ये आपका टू से इसको करेंगे तो ये आपका पाँच हो जाएगा, ये आपका क्या हुआ, ग्यारह बटे में पाँच, ठीक है। यही आपका आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा दोस्त, ग्यारह बटे पाँच। बी दोस्त आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है यहाँ पे, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, इसका जो आंसर है वो आपका बी बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे बी को आंसर किया है उनका दोस्त बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। और दोस्त जिनको न समझ आया हो तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक एक पॉइंट को वीडियो को आप बैक जाइएगा और फिर से स्टार्टिंग से देखिएगा, आपको वहाँ पे कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो अब आशा करते हैं जब भी आपको इस टाइप से क्वेश्चन आएगा अगर आपको इक्वेशन दे रखा है, ध्यान दीजिएगा, इक्वेशन दे रखा है तो सबसे पहले क्या करना है, हमें मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल ज्ञात करना है, ठीक है। इस टाइप से करेंगे तो आपका क्वेश्चन कहीं भी आपका गलत नहीं होगा और आप अच्छे से अच्छे नंबर entrance exam में ला सकते हैं। तो चलते हैं दोस्त अपने टेस्ट सीरीज के अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्त, ध्यान से देखिएगा, समीकरण p minus q x square minus q minus r x minus r minus p equal to zero के मूल है, जिसमें दोस्त आपको चार ऑप्शन है। जल्दी से दोस्त यहाँ पे आप कॉपी पे क्वेश्चन को नोट डाउन करिए और इसको सॉल्व करना स्टार्ट करिए। इसका आपको मूल पूछा है, मूल के लिए आप क्या करेंगे, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। मूल के लिए क्या करेंगे आप, मानक समीकरण से तुलना करेंगे। ध्यान से समझिएगा, मानक समीकरण से तुलना करेंगे और यहाँ पे आपको मूल बताना है कि इसके मूल क्या होंगे। मूल निकाल कैसे निकाला जाता है मैं आपको बताऊंगा। पहले आप यहाँ पे कमेंट बॉक्स में हमें आंसर को बताइए, फिर मैं यहाँ पे आपको एकदम बिल्कुल ही यहाँ पे अच्छी तरीके से समझा के बताऊंगा। और जिस भी स्टूडेंट को क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्त, मैं यहाँ पे जब भी आपको सॉल्यूशन बताऊंगा तो एक एक पॉइंट आपका यहाँ पे क्लियर होता जाएगा और आपको अच्छी तरीके से समझ में भी आ जाएगा। तो जल्दी से दोस्त कमेंट बॉक्स में जाइए और आंसर को बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे। तो इसका दोस्त मैं आपको करेक्ट आंसर बता रहा हूँ। इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी है, आर माइनस पी अपान में पी माइनस क्यू और वन, ठीक है। ये आपके दो मूल हैं। इसके क्या है दोस्त, दो मूल हैं। ये आपका सी बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे सी को आंसर बताया है उनका दोस्त बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। और जिस भी स्टूडेंट का क्वेश्चन नहीं आया या क्वेश्चन आपका गलत आंसर आ रहा है तो वो अपना यहाँ पे सॉल्यूशन से मैच करा लें, कैसे आपने कहाँ पे गलत किया उस पॉइंट को आप यहाँ पे समझें। तो पहले देखिए आपको क्वेश्चन बोल क्या रहा था। तो क्वेश्चन बोल रहा था कि समीकरण दिया हुआ है, इतने के मूल हैं। तो मूल ज्ञात करने के लिए क्या करना पड़ता है, हमें आपको बताना है मानक समीकरण। मानक समीकरण क्या होता है, मानक समीकरण हमारा होता है a x square plus b x plus c equal to zero. ये क्या है दोस्त, ये हमारा एक मानक समीकरण है जिससे हम क्या करते हैं, तुलना करते हैं किसी भी समीकरण का, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इस जो समीकरण दिख रहा है इसका हमें तुलना करना है मानक समीकरण से, ठीक है। मूल निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्त, पहले तो हम क्या करते हैं, सबसे पहला सिंपल सा मेथड है, आप ध्यान से समझिएगा। किसी भी अगर इक्वेशन का मूल निकालना हो तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम उसका फैक्टर करते हैं, ठीक है। अगर वो फैक्टर नहीं होता है, ध्यान से समझिएगा, अगर वो फैक्टर नहीं होता है तो उसमें आप क्या करेंगे, श्रीधराचार्य फार्मूला लगाएंगे। श्रीधराचार्य फार्मूला लगाने के लिए क्या करना होगा, आपको मानक समीकरण से तुलना करना पड़ेगा। मानक समीकरण होता क्या है दोस्त, A X square plus B X plus C equal to zero, ये आपका क्या होता है, मानक समीकरण होता है। अब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पे आप ध्यान से समझिएगा। अब देखेंगे यहाँ पे एक एक पॉइंट आप समझिएगा। अगर हम ए की तुलना करें तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा दोस्त, यहाँ पे पी माइनस क्यू, ठीक है, ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी माइनस क्यू। अगर दोस्त यहाँ पे बी की बात करें तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्यू माइनस आर, क्या हो जाएगा, क्यू माइनस आर. और सी की तुलना करें तो सी इक्वल टू हो जाएगा आर माइनस पी। तो यहाँ पे दोस्त आपको लिख देते हैं, यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, ए इक्वल टू मैंने आपको क्या बताया, P minus Q, B equal to Q minus R और C equal to R minus P, ठीक है। इतना दोस्त यहाँ पे क्या करें, मानक समीकरण से तुलना करने के बाद हमें ए बी सी की वैल्यू निकल के आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो आपका श्रीधराचार्य का फार्मूला होता है, श्रीधराचार्य का फार्मूला क्या होता है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, जितनी भी स्टूडेंट यहाँ पे जुड़ रहे हैं सभी लोग वीडियो को, क्लासेस को शेयर कर दीजिए ताकि यहाँ पे अधिक से अधिक स्टूडेंट जुड़ पाएँ और क्लासेस को एक बेहतरीन क्लासेस के रूप में बदला जा सके, एक अच्छी तरीके से यहाँ पे कॉन्सेप्ट बेस आपका यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर कराया जा सके। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैंने आपको बताया श्रीधराचार्य का फॉर्मूला क्या होता है। तो श्रीधराचार्य का फॉर्मूला होता है एक्स बराबर माइनस का b plus minus under root में b square minus four A C upon में टू ए, ठीक है। ये क्या है, ये आपका श्रीधराचार्य का फॉर्मूला है। कब लगाते हैं दोस्त, ध्यान दीजिएगा, जब आपका जिस भी स्टूडेंट इस यहाँ पे इक्वेशन का फैक्टर ना हो। ध्यान दीजिएगा, जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे जुड़े हैं ध्यान से समझिएगा, एक एक पॉइंट समझिएगा, जिससे दोस्त अगर आपका इस टाइप से कहीं भी क्वेश्चन आ जाए, कभी भी जीवन में आ जाए दोस्त, वहाँ पे आप भूलेंगे नहीं। तो इसमें जब भी क्या करना है, जब आपका फैक्टर ना हो, ध्यान दीजिएगा, जब इस फॉर्मूले का यूज कब करेंगे, जब आपका इक्वेशन जो आपका दिया हुआ है उसका हम फैक्टर न किया कर सकें, उसका गुणनखंड ना कर पाएँ, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, श्रीधराचार्य फार्मूले का यूज करना होता है, जिससे दोस्त आपका क्या है यहाँ पे मूल आपको बहुत ही अच्छी तरीके से ज्ञान ज्ञात हो जाएगा। अगर दोस्त ध्यान दीजिएगा, अगर आपको फैक्टर निकालना है, ठीक है, गुणनखंड करना है, तो अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो डायरेक्ट आप इसका फॉर्मूले का यूज भी कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे क्या होगा दोस्त, आपको जल्दी से वहाँ पे जो आपकी मूल हैं वो आपके मिल जाएंगे, यहाँ पे दो मूल। तो चलते हैं दोस्त इस इक्वेशन में, जो आपका इक्वेशन है, जैसा कि मैंने आपको बताया ए बी सी की वैल्यू, इसी इक्वेशन में ए बी सी की वैल्यू रखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा, एक एक पॉइंट को आप समझिएगा पहले।
यहाँ पे मैं रख रहा हूँ दोस्त, ध्यान दीजिएगा, माइनस का बी, तो माइनस का बी करेंगे दोस्त यहाँ पे क्यू माइनस आर हो जाएगा, ये वाला बी का पोजीशन, ठीक है, यहाँ पे रख दिया, प्लस माइनस अंडर रूट का बी स्क्वायर अर्थात क्यू माइनस आर का whole square minus four A C, A कितना था दोस्त मैंने आपको बताया था, पी माइनस क्यू आपका ए था, और सी कितना था आर माइनस पी, ठीक है। अपान में क्या होता है दोस्त टू ए, तो टू ए की वैल्यू कितनी थी यहाँ पे, तो ए की वैल्यू आपका पी माइनस क्यू कितना था दोस्त, पी माइनस क्यू। अब दोस्त यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं, अंडर रूट को यहाँ पे सॉल्व करके आपको डायरेक्ट यहाँ पे बताते हैं। तो अंडर रूट को दोस्त मैंने यहाँ पे डायरेक्ट सॉल्व किया, तो ध्यान दीजिएगा ये आपका Q माइनस are था, यहाँ पे माइनस को कॉमन किए तो ये आपका are minus Q हो गया, ठीक है। ये आपका डायरेक्ट मैंने यहाँ पे सॉल्व किया अंडर रूट को, तो Q plus are minus का टू पी, यहाँ पे डायरेक्ट सॉल्व कर दिया, अपान में कितना हो गया दोस्त टू पी, ठीक है, इतना आ गया डायरेक्ट। अब क्या होगा दोस्त, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, एक बार आपको प्लस लेना है और एक बार आपको माइनस लेना है, एक बार प्लस लेकर सॉल्व करना है और एक बार माइनस लेकर सॉल्व करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्त, यहाँ पे मैं प्लस लेकर सॉल्व करूंगा, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा प्लस लेने पर, ठीक है, प्लस लेकर सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा R minus Q plus Q plus R minus two P अपान में टू पी माइनस क्यू, ठीक है। प्लस लेकर सॉल्व करने पे दोस्त ये आपका क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो गया और ये आपका कितना आ गया टू आर, कितना आ गया दोस्त यहाँ पे two R minus two P, ठीक है, two R minus two P. तो ध्यान दीजिएगा टू यहाँ पे कॉमन कर लेंगे, आर माइनस पी हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा टू पी माइनस क्यू, ये आपका टू से टू कैंसिल आउट हो गया और कितना हो गया आर माइनस पी अपान में पी माइनस क्यू, एक मूल आपका यहाँ पे निकल कर आ गया। कितना दोस्त, एक मूल आपका निकल कर आ गया। कब, यहाँ पे प्लस लेने पर, ध्यान से समझिएगा, प्लस लेने पर हमारा एक मूल निकल कर आ गया। अब एक मूल और ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे दोस्त, वहाँ पे माइनस लेंगे। अब दोस्त यहाँ पे माइनस भी लेके आपको बताएंगे, माइनस लेने पर, ठीक है, माइनस लेंगे तो क्या होगा, ध्यान से समझिएगा, R minus Q minus Q minus R plus का ये आपका टू पी हो जाएगा, ठीक है, अपान में कितना हो जाएगा दोस्त यहाँ पे टू पी माइनस क्यू, ठीक है, इतना हो जाएगा। अब क्या होगा दोस्त यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, ये आपका आर से आर क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा, ये two P minus two Q, ध्यान दीजिएगा ये आपका टू पी माइनस का two Q, two P minus का टू क्यू अपान में टू पी माइनस क्यू, ठीक है। इसका दोस्त यहाँ पे टू कॉमन करेंगे तो ध्यान दीजिएगा टू कॉमन करेंगे तो ये आपका p माइनस क्यू हो जाएगा और नीचे आपका क्या था, टू पी माइनस क्यू पहले से ही था। ये आपका क्या हो जाएगा, टोटल कैंसिल आउट हो जाएगा और आ कितना जाएगा दोस्त, एक, कितना जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा मूल हमारा जो आ गया माइनस रखने पे वो हमारा कितना, एक आया। कितने दोस्त, माइनस रखने पे जो हमारा मूल आ गया एक आ गया। तो यहाँ पे दोनों हमें मूल ज्ञात हो गया। पहला मूल क्या आया था दोस्त, यहाँ पे आर माइनस पी अपान में पी माइनस क्यू और एक दूसरा मूल, ठीक है, दोनों मूल यहाँ पे आ गए। यही दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जिस भी स्टूडेंट को यहाँ पे समझ में आ गया तो एक प्यारा सा कमेंट आप जय हिंद करके आप हमें जरूर बताइएगा। सी दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे जवाब दिया था सी, उनका यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। और जिन्होंने गलत जवाब दिया था वो अपना क्वेश्चन को एक बार फिर से मैच करा ले और यहाँ पे देखें। जैसे ही दोस्त यहाँ पे आठों क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाए तो लास्ट में क्या करना है दोस्त, जाके कमेंट बॉक्स में हमें आंसर कितने आपने क्वेश्चन किया, आठ में से कितने क्वेश्चनों को आपने सॉल्व किया, कमेंट करके आप हमें जरूर बताइएगा। चलते हैं यहाँ पे टेस्ट सीरीज के अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्त, यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है, समीकरण under root three x square plus eleven x plus six under root three के मूल हैं। तो इसका मूल कौन सा है दोस्त, चार ऑप्शन है। जल्दी से दोस्त यहाँ पे वीडियो को पॉज करिए और जल्दी से क्वेश्चन को कॉपी पे नोट डाउन करके इसको सॉल्व करना स्टार्ट करिए। और तुरंत दोस्त जैसे ही आपका आंसर आए तो कमेंट बॉक्स में हमें आंसर को बताइए किसका राइट आंसर क्या होगा। तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे। तो इसका दोस्त जो बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, जिस भी स्टूडेंट ने या तो पहले से ही कर रखा है या दोस्त अभी अभी जिसका आंसर आया तो वो अपना क्वेश्चन को यहाँ पे मैच करा लें, आंसर क्या होगा इसका। दोस्त जो आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है वो आपका ए है, माइनस तीन अंडर रूट तीन और माइनस दो बटे अंडर रूट थ्री इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। तो जिस भी स्टूडेंट का यहाँ पे ए आंसर दिया है उनका जो बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जिसका आंसर नहीं दिया है या जिनका आंसर नहीं आया है, जिन्होंने क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाया है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्त। एक एक पॉइंट आपको समझाएंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर कराएंगे, तो ध्यान से समझिएगा। इसमें आपको बोल रहा था कि समीकरण इतने के मूल है, तो मैंने आपको क्या बताया है, सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके आपको फैक्टर करना है, ठीक है, अर्थात इसका गुणनखंड निकालना है। गुणनखंड निकालने के बाद आपका डायरेक्ट मूल आ जाता है। अगर आपको गुणनखंड नहीं हो रहा है, ध्यान दीजिएगा, इसको आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। एक तो कैसे करेंगे दोस्त, पहले आपको गुणनखंड करना है। गुणनखंड अगर ना आए, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अगर आपको गुणनखंड ना आए तो आपको क्या करना है, यहाँ पे श्रीधराचार्य फार्मूला लगाना है। कब लगाना है दोस्त, जब आपका गुणनखंड ना आए।
तो सबसे पहले दोस्त मैं यहाँ पे गुणनखंड करके देखता हूँ। यहाँ पे देखिएगा आप under root three x square plus ये आपका क्या है, इसको ग्यारह को आप तोड़ दीजिए यहाँ पे नौ और दो, ठीक है। तो ये कर दीजिए दोस्त दो एक्स प्लस नौ एक्स प्लस छः under root three equal to zero. ये दोस्त यहाँ पे गुणनखंड हो जा रहा है, इसलिए दोस्त यहाँ पे श्रीधराचार्य फार्मूला लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे कम समय में क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं इसके द्वारा, ठीक है। गुणनखंड के द्वारा आप जब जल्दी से यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे एक्स को कॉमन करना है, ये आपका कितना आ जाएगा अंडर रूट थ्री, ध्यान दीजिएगा ये कितना आया था, इतने को मैंने तोड़ा, फिर से आप देख लीजिए यहाँ पे कैसे तोड़ा, यहाँ पे देखिएगा under root three x square plus यहाँ पे दो एक्स प्लस नौ x plus six under root three equal to zero, ठीक है। कितना दोस्त under root six under root three equal to zero. अब क्या करना है यहाँ पे, यहाँ पे एक्स को कॉमन करना है, ठीक है। एक्स कॉमन करेंगे तो ये आपका रूट थ्री प्लस ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका यहाँ पे टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्लस यहाँ पे क्या करेंगे, three under root three common करेंगे, three under root three common करेंगे तो ये कितना आ जाएगा root three x plus two, ठीक है, इक्वल टू जीरो। अब क्या हो गया दोस्त, एक ब्रैकेट में मेरा आ गया x plus three under root three और दूसरे ब्रैकेट में आ गया अंडर रूट थ्री, कितना दोस्त under root three x plus two, ये कितना था दोस्त under root three x plus two. तो यहाँ पे देखिएगा आप अगले स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप में क्या आया था दोस्त, x plus three root three एक ब्रैकेट में और दूसरे में क्या आया था दोस्त under root three x plus two equal to zero. अब क्या करना है यहाँ पे x के हमारे दो मूल ज्ञात करना है, एक तो हो गया दोस्त x equal to minus three root three, इसको इधर भेजने पे, ठीक है, एक मूल ये हो गया। दूसरा मूल यहाँ पे ज्ञात करते हैं दोस्त, यहाँ पे कैसे ज्ञात करेंगे, x इक्वल टू माइनस दो आपका इधर जाएगा, ये आपका बटे में हो जाएगा, कितना हो जाएगा माइनस दो बटे रूट थ्री, ठीक है। तो इसका दोनों का आपका आंसर आ गया, x का हमारा दो मूल यहाँ पे आ गए हैं। पहला कौन सा आया था दोस्त यहाँ पे माइनस का थ्री अंडर रूट थ्री और दूसरा आया था माइनस का दो अपान में अंडर रूट थ्री। इसका दोस्त बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है ए। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे ए को आंसर बताया था उनका दोस्त यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे दोस्त चलते हैं टेस्ट सीरीज के अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे एक एक पॉइंट यहाँ पे क्लियर करिएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप सभी लोग लगा चुके होंगे, बहुत बार मैंने इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करा चुका है। तो जल्दी से दोस्त आप क्वेश्चन को यहाँ पे दिख रहा होगा, आप क्वेश्चन को कॉपी पे जल्दी से नोट डाउन करिए। क्वेश्चन आपको x equal to under root two plus under root two plus under root two dash dash infinite हो तो x का मूल ज्ञात होगा। तो जल्दी से दोस्त कॉपी पे नोट डाउन करिए क्वेश्चन को और जल्दी से सॉल्व करके आंसर बताइए। बहुत से स्टूडेंट यहाँ पे क्या है क्वेश्चन को पहले से ही सॉल्व कर रखे हैं, तो डायरेक्ट वो आप डायरेक्ट यहाँ पे आंसर को बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता दिए होंगे। सभी लगभग दोस्त सभी लोगों ने यहाँ पे क्वेश्चन को सही किया होगा। इसका दोस्त बिल्कुल ही करेक्ट आंसर बी है, दो इसका आंसर होगा। कैसे होगा दोस्त, मैं यहाँ पे फिर से एक बार आपको सॉल्व करके बताऊंगा क्वेश्चन को। और जब भी आपको इस टाइप से क्वेश्चन आएगा तो आपको सेम यही मेथड लगाना है, इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था, ये आपको जब भी आपको इस टाइप से क्वेश्चन मिले, इसमें मुझे देखना क्या है दोस्त, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अगर मैं इसको हटा रहा हूँ, किसको दोस्त, इसको हटा रहा हूँ, तो ये मेरा क्या है, x equal to under root two, यही मेरा बढ़ रहा है लगातार, x equal to under root two, और ये आपका जो है अंडर रूट टू, ये हमारा लगातार समीकरण में जो दिया हुआ है जो हमारा उसमें बढ़ता जा रहा है। कहाँ तक जा रहा है दोस्त, ये आपका इनफाइनाइट तक जा रहा है, ठीक है, इनफाइनाइट तक जा रहा है। तो यहाँ पे दोस्त मैंने आपको क्या मान लिया, इसको मान लिया कि ये हमारा जो टू है ये हमारा प्लस एक्स, क्या है दोस्त, प्लस एक्स तक जाएगा, अर्थात इनफाइनाइट तक जाएगा, ठीक है। यही हमारा एक्स जो है वो हमारा क्या है, under root two, under root two, under root two, कितना तक दोस्त, ये हमारा इनफाइनाइट तक जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको क्या करना है, वर्ग करना है। वर्ग कैसे करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ये आपका x square equal to two plus x, ठीक है, x square equal to two plus x. अब इन दोनों को आपको क्या करना है, इधर भेजना है। इधर कैसे भेजेंगे, ध्यान दीजिएगा, ये आपका हो जाएगा x square minus x minus two equal to zero. अब क्या करना है, इसका आपको गुणनखंड करना है। ध्यान दीजिएगा, एक एक पॉइंट आप समझिएगा ध्यान से। गुणनखंड कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिएगा, x square minus two x plus x minus two equal to zero. X common करेंगे, एक्स माइनस टू, यहाँ पे माइनस वन कॉमन करेंगे, एक्स माइनस टू, यहाँ पे प्लस वन कॉमन करेंगे, एक्स प्लस टू, ठीक है, यहाँ पे प्लस वन ही कॉमन करेंगे क्योंकि दोस्त यहाँ पे माइनस कॉमन करेंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पहले से ही मुझे क्या करना है, एक्स माइनस टू बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस वन कॉमन करेंगे तो ये हमारा एक्स माइनस टू यहाँ पे आ जाएगा। अब क्या होगा दोस्त, एक्स प्लस वन एक ब्रैकेट में और दूसरे में एक्स माइनस टू, तो ध्यान दीजिएगा एक्स प्लस वन और एक्स माइनस टू, यहाँ पे मेरा एक्स का दो मूल आ गया। क्या क्या आ गया दोस्त, एक्स इक्वल टू दो और माइनस वन, ठीक है, ये हमारे दो मूल आ गए। अब दोस्त माइनस वाला नेगलेक्ट हो जाएगा, क्यों दोस्त, अगर इसकी वैल्यू ध्यान दीजिएगा, ये आपकी वैल्यू इनफाइनाइट जा रही है तो ये आपका माइनस वन कभी नहीं हो सकता। क्या दोस्त, माइनस वन इसकी वैल्यू कभी नहीं हो सकता, क्योंकि ये आपका plus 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 direct infinite तक जा रहा है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आपका माइनस वन होने की कोई संभावना नहीं है। तो इसका दोस्त बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आपका दो हो जाएगा, इसकी जो वैल्यू होगी वो आपकी दो हो जाएगी। तो जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे बी आंसर बताया था, लगभग दोस्त सभी स्टूडेंटों ने यहाँ पे सही जवाब दिया था, बी दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्त अपने टेस्ट सीरीज के अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा और क्वेश्चन बोल क्या रहा है दोस्त, आप अच्छी तरीके से देखिए बोल रहा है युगपत समीकरण two x plus b one y plus c one equal to zero और x b two y plus c two equal to zero के अनंत अनेक हल होंगे यदि, इसमें आपको बी वन और b two c one c two ऐसे आपको वैल्यू बताना है। तो अगर आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा तो जल्दी से दोस्त आप फिर से एक बार यहाँ पे सॉल्व करिए और कॉपी पे नोट डाउन करके जल्दी से सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में हमें आंसर को बताइए। फिर मैं दोस्त आपको यहाँ पे क्वेश्चन को एक एक कॉन्सेप्ट के साथ क्लियर कराऊंगा कि किस टाइप से आपको इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो जल्दी से दोस्त जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो जल्दी से दोस्त आप सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे। जिस भी स्टूडेंट को समझ में नहीं आ रहा है तो पहले आप क्वेश्चन को समझिए। क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि युगपत समीकरण, ये एक समीकरण ये दिया हुआ है, एक समीकरण ये बोल रहा है कि अनंत हल होंगे। इसमें मुझे दोस्त यहाँ पे क्या है ऑप्शन देखने पे मिल रहा है कि हमें यहाँ पे बी वन और सी वन की वैल्यू ज्ञात करना है, ठीक है, बी वन और सी टू के फॉर्म में ज्ञात करना है, ठीक है। तो उसके लिए दोस्त हम क्या करेंगे, ध्यान से समझिएगा। उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, अगर हम इस समीकरण का इस समीकरण से तुलना करवा देंगे तो वहाँ पे हमें जो बी वन और सी वन की जो वैल्यू है वो हमें मिल जाएगी, या बी वन सी टू जिस भी फॉर्म में आपको चाहिए वहाँ पे मिल जाएगी। तो पहले मैं दोस्त इसका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर बताऊंगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इसका जो जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका टू बी टू और टू सी टू होगा। क्या होगा दोस्त यहाँ पे b one equal to two b two और c one equal to two c two होगा। बी दोस्त इसका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ठीक है। कौन सा दोस्त, बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे बी को आंसर बताया है उनका दोस्त यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। कैसे आया दोस्त यहाँ पे आप एक एक पॉइंट को अच्छी तरीके से देखिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे, ये आप दो देख रहे होंगे, ठीक है, इस दो का मुझे डिवाइड कर देना है समीकरण में, दो से भाग देने पर, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, x plus b one upon में two y plus c one upon में टू इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब आपका समीकरण ये नहीं रहा, ठीक है, अब आपका समीकरण ये हो गया और दूसरा समीकरण ये हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे तुलना करवाना है। समीकरण एक का समीकरण दो से हमें क्या करना है, तुलना करेंगे। तुलना करेंगे तो ध्यान दीजिएगा बी वन अपान में टू, ध्यान दीजिएगा बी वन अपान में टू इक्वल टू क्या हो जाएगा बी टू, और सी वन अपान में टू इक्वल टू क्या हो जाएगा सी टू, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम तुलना करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया, क्या बताया दोस्त यहाँ पे बी वन अपान में two equal to B two और सी वन अपान में two equal to c two.
अब इस टू का मल्टीप्लाई आपको इधर करना है दोनों में, तो दोनों में करेंगे दोस्त यहाँ पे बी वन की जो वैल्यू आ जाएगी वो आपकी क्या आ जाएगी टू बी टू, और सी वन की जो वैल्यू आएगी वो आपकी टू सी टू आ जाएगी। यही दोस्त इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है और बी दोस्त इसका ऑप्शन बी इसका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे बी को आंसर दिया था उनका दोस्त यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। entrance exam में भी दोस्त आपको इसी टाइप से क्वेश्चन मिलेगा जैसा मैंने आपको यहाँ पे बताया। तो आशा करते हैं क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। और बहुत से स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे तो उनको हम बताना चाहेंगे, ध्यान दीजिएगा आप, बहुत से स्टूडेंट क्या है यहाँ पे कमेंट कर रहे थे कि सर आप क्वेश्चन को सॉल्व न करवाए कीजिए। इससे दोस्त आपको बहुत फायदे होते हैं, अभी नहीं समझ में आ रहा है लेकिन दोस्त जब आपको entrance exam में बैठने जाएंगे ना तो वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा अच्छी तरीके से कि हाँ सर क्या बोल रहे थे, वहाँ पे कब कितने क्वेश्चन वहाँ पे सॉल्व करा रहे थे। तो इसलिए दोस्त मैं बार-बार एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ, क्यों? क्योंकि जानते हैं दोस्त यही आपको इसी टाइप के क्वेश्चन आपको entrance exam में भी मिलने वाला है। केवल दोस्त क्या होगा, अंकों का हेरफेर होगा या क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं जो कि सेम सेम आपके क्वेश्चन छपे होते हैं। अगर आपको दोस्त प्रीवियस ईयर के प्रीवियस ईयर के question paper देखेंगे तो वहाँ पे भी दोस्त ऐसे क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। और जितने भी क्वेश्चन आपको टेस्ट सीरीज में कराएंगे या आपको करने के लिए देते हैं, सभी क्वेश्चन क्या होता है entrance exam में आए हुए होते हैं और ये क्वेश्चन बार-बार आने की संभावनाएं रहती हैं। तो चलते हैं दोस्त यहाँ पे टेस्ट सीरीज के अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा और जल्दी से दोस्त क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। यहाँ पे दोस्त क्वेश्चन है, यदि समीकरण x square minus p x plus आठ पी माइनस पंद्रह इक्वल टू जीरो के दोनों मूल समान हैं तो p का मान क्या होगा। तो जल्दी से दोस्त आप कॉपी पे नोट डाउन करिए और इसको सॉल्व करके जल्दी से बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे सॉल्व कर लिया है वो अपना क्वेश्चन को मैच करा ले। इसका दोस्त बिल्कुल ही जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी है, दो और तीस, जो इसका दोनों का जो मूल है वो आपका कितना है, दो तीस। कैसे आया दोस्त, यहाँ पे एक एक पॉइंट आपको समझाएंगे। क्वेश्चन दोस्त आप पहले बोल, बोल क्या रहा था ये आप देख लीजिए। इस क्वेश्चन को आप दो तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो हम पहले दोस्त यहाँ पे सिंपल मेथड आपको बताएंगे कि आप इस तरीके किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। पहले समीकरण एक जो आपका इक्वेशन दे रखा है, ठीक है, इसके आपको क्या करना है ध्यान से समझिएगा। इसको आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। पहला कैसे, पहला तो आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे कि पहले आपको क्या करना है, मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल निकाल के, ठीक है। दूसरा क्या करेंगे, दूसरा अगर आप डायरेक्ट मूलों का योगफल, अगर मूल समान है, ध्यान दीजिएगा मूल समान है बी स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा, B square minus four A C equal to zero, ये कब होता है? जब आपका मूल समान हो, ठीक है, अर्थात B square equal to four A C, ये हमारा क्या होता है दोस्त, ये हमारा जब मूल समान है तो उसका जो समी वो होता है इक्वेशन, वो आपका कितना होता है B square equal to four A C, ठीक है, B square minus four A C equal to zero. तो यहाँ पे मैं शॉर्ट ट्रिक अपनाऊंगा और डायरेक्ट आपको यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो आपका b की वैल्यू है वो क्या है, माइनस का p, ठीक है, ये आपका है b बराबर, ठीक है। अगर हम यहाँ पे a की बात करें तो a इक्वल टू वन है और c की बात करें तो c की वैल्यू है आठ पी माइनस पंद्रह, ठीक है, आठ पी माइनस पंद्रह ये आपकी c की वैल्यू है। अब आपको क्या करना है, b square minus four A C में इन तीनों का वैल्यू आपको क्या करना है, यहाँ पे पुट कर देना है और डायरेक्ट आपका दोनों मूल यहाँ पे निकल कर आ जाएगा। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैं डायरेक्ट आपको यहाँ पे बताऊंगा करके, ये देखिए आप b square minus four A C, b square equal to four A C, तो b की वैल्यू कितनी थी दोस्त, माइनस का p square equal to four into A कितना था वन और c कितना था दोस्त यहाँ पे आठ पी माइनस का पंद्रह, ये आपका c था, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस चार का मल्टीप्लाई इसमें करना है और इन सभी को आपको इधर लेके जाना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ये आपका p हो जाएगा, p ये आपका कितना हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, इधर प्लस में है इधर जाएगा माइनस का बत्तीस पी हो जाएगा। ये आपका कितना था पंद्रह चौके साठ, ये आपका इधर कितना था, इधर आपका माइनस में था, इधर जाएगा आपका कितना हो जाएगा प्लस में, ठीक है, ये आपका प्लस में सिक्सटी इक्वल टू जीरो। अब आपको इक्वेशन मिल गया, इक्वेशन क्या मिल गया ध्यान से समझिएगा, फिर से मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, इक्वेशन आपको मिल गया पी स्क्वायर माइनस बत्तीस P plus sixty equal to zero, ये आपको इक्वेशन मिल गया। अब आपको इक्वेशन सॉल्व करिए और डायरेक्ट आपका यहाँ पे दो मूल निकल कर आ जाएंगे। इक्वेशन आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, पहला तो आपको फैक्टर मेथड अपनाना है जो कि शॉर्ट विधि जिसको बोलते हैं, आप कम समय में सॉल्व कर सकते हैं फैक्टर विधि से। दूसरा क्या है दोस्त, अगर आपको यहाँ पे न आए या इसकी वैल्यू निकालने में कठिनाई हो तो आप यहाँ पे समीकरण से तुलना करेंगे, मानक समीकरण A X square plus B X plus C से तुलना करके डायरेक्ट यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे श्रीधराचार्य फार्मूला लगाएंगे और वहाँ से आप इसके मूल को निकालेंगे। तो यहाँ पे दोस्त मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पे बताऊंगा गुणनखंड विधि, ठीक है। तो यहाँ पे गुणनखंड करते हैं इसकी, पी स्क्वायर माइनस बत्तीस पी प्लस साठ। तो यहाँ पे देखिएगा पी स्क्वायर माइनस बत्तीस को आप तोड़ दीजिए दोस्त दो भागों में, तो ये आपका तीस पी माइनस दो पी प्लस साठ इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, पी कॉमन करना है, तो ये आपका पी माइनस थर्टी हो जाएगा इसमें आपको क्या करना है, माइनस का टू कॉमन करना है, तो ये आपका p minus thirty equal to zero, ठीक है। अब आपका क्या आ गया, p minus two और p minus thirty, ध्यान दीजिएगा ये आ गया p minus two और p minus thirty equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे p के दो मूल आ गए, पहला आ गया दो, दो और दूसरा आ गया तीस। यही दोस्त आपका यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जो आपका दोनों मूल, ध्यान दीजिएगा, दो जो आपका p का मान है वो आपका कितना है, दो और तीस है, ठीक है। तो इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर डी है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे डी को आंसर बताया था वहाँ दोस्त बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और जिनका भी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाए वो आप क्वेश्चन को फिर से एक बार देखिए, बैक करिए और फिर से जाइए, अच्छी तरीके से वॉच करिए दोस्त, एक एक पॉइंट आप समझिए, जिससे दोस्त अगर आपको इस टाइप से अगर क्वेश्चन आ रहा है तो कम समय में आप क्वेश्चन को आसानी से यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। तो चलते हैं दोस्त यहाँ पे टेस्ट सीरीज के अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे दोस्त अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। यहाँ पे बोल रहा है यदि समीकरण निकाय k x plus two y equal to five और three x plus y equal to one का एक अद्वितीय हल है तो हमें k की वैल्यू बताना है। तो इसमें आप किस टाइप से कर सकते हैं, यहाँ पे जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में जाइए और क्वेश्चन को सॉल्व करके हमें आंसर को बताइए। फिर मैं दोस्त यहाँ पे आंसर बताऊंगा और किस टाइप से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो भी दोस्त मैं आपको बहुत ही कॉन्सेप्ट के साथ यहाँ पे बताऊंगा। तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे। इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर है वो आपका बी है। जिस भी स्टूडेंट यहाँ पे सॉल्व कर चुके हैं अपना आंसर को मैच करा लें, इसका करेक्ट आंसर आपका बी है। यहाँ पे जो भी स्टूडेंट यहाँ पे बी आंसर बताए हैं वहाँ पे दोस्त बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है। जिसका आंसर रॉन्ग आया है वो अपना फिर से यहाँ पे जैसे मैं सॉल्यूशन बताऊँ तो वहाँ पे आप मैच कराइएगा और देखिएगा कहाँ पे मैंने यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करने में गलत किया है। तो चलते हैं दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करके बताते हैं। जब भी यह दोस्त आपको इस टाइप से क्वेश्चन आएगा, जब भी आपको इस टाइप से क्वेश्चन आएगा ध्यान से समझिएगा। इसको बोला था एक अद्वितीय हल है, अर्थात मुझे क्या करना है यहाँ पे इसमें और इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें और समीकरण दोनों समीकरण का तुलना करना है आपस में। आपस में तुलना कैसे करेंगे दोस्त, इसमें आपको A one A two A one A two B one B two C two, इसका आपको क्या करना है वैल्यू यहाँ पे ज्ञात करना है। जैसे आप वैल्यू ज्ञात करेंगे तो ये हमारा जो के है इसकी हमें के की वैल्यू मिल जाएगी और हमें यहाँ पे के की ही वैल्यू को पता फाइंड करना है, ठीक है, फाइंड आउट करना है किसका दोस्त, के की वैल्यू को। तो कैसे करेंगे दोस्त, यहाँ पे देखिएगा अगर हम इस समीकरण में यहाँ पे तुलना करते हैं तो a equal to कितना आ जाएगा दोस्त, यहाँ पे k आ जाएगा, b equal to कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा और c equal to कितना, पाँच आ जाएगा, ठीक है। ये आपका इस समीकरण का हो गया, ठीक है। अब इस समीकरण की तुलना करते हैं तो a equal to कितना आ गया दोस्त, यहाँ पे तीन आ गया, b equal to एक आ गया और c equal to one आ गया, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अब ध्यान दीजिएगा, ये आपका तीनों तुलना किए। अब यहाँ पे मैं ए वन कर देता हूँ, जैसे आपका मिक्स ना हो, ठीक है। ये आपका ए टू कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये मैंने ए वन ए वन कर दिया, इसको A one B one C one और इसको A two B two C two कर दिया। अब आपको करना क्या है, अगर इस समीकरण का हल है, ध्यान दीजिएगा, अगर ये समीकरण का हल है तो ये हमारा जो होगा ए वन अपान में ए टू और बी वन अपान में बी टू, ये कभी इक्वल नहीं होगा। अगर इसका हल है, ध्यान दीजिएगा, अगर इस समीकरण का यह आपका एक अद्वितीय हल है तो ये जो समीकरण है वो आपस में कभी भी इक्वल नहीं होंगे, अर्थात ए वन अपान में A two equal to B one upon में बी टू कभी भी आपस में बराबर नहीं होंगे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हम ए वन ए टू और बी वन बी टू की वैल्यू को यहाँ पे पुट करेंगे। अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे वैल्यू को पुट करना है और इसमें कुछ भी नहीं करना है। तो यहाँ पे मैंने पुट किया, ए वन की जो वैल्यू थी वो क्या थी, के, जो हमारी ए टू की वैल्यू थी वो क्या थी, थ्री। अब यहाँ पे नॉट इक्वल टू मैंने वैसे ही लगा दिया, और यहाँ पे बी वन की जो वैल्यू थी वो आपकी टू थी, और जो आपकी बी टू की वैल्यू थी, बी वन की वैल्यू दो थी, और बी टू की वैल्यू वन थी, ठीक है। अब क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है आपको। ये आपने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो k is not equal to six, ठीक है। ये आपका जो हल है, जो आपका k is not equal to C, यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। बी दोस्त आपका यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जितने क्वेश्चन बताएंगे दोस्त आपको, सभी क्वेश्चन आपको entrance exam में पूछा गया क्वेश्चन है और सभी आपको कॉन्सेप्ट बेस है। जैसा कि दोस्त मैंने आपको बताया, टोटल इस लेसन से आपको चार क्वेश्चन आएंगे, सोलह नंबर आएंगे इस लेसन से, ठीक है। तो सभी लेसन दोस्त आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। तो जितने आपको क्वेश्चन बता रहे हैं, आप क्वेश्चन को एक बार फिर से रिवीजन करिएगा और आप प्रैक्टिस यहाँ पे क्वेश्चनों का प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए। जितने क्वेश्चन आपको बुक में मिले, टेक्स्ट बुक में मिले, आप क्वेश्चन पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करिए, एक एक क्वेश्चन को आप बैठकर सॉल्व करिए। अभी तक दोस्त आपका जो एग्जामिनेशन है, entrance exam, वो आपका डेट काफ़ी बढ़ चुका है, इस समय आपका जून में चला गया है, ठीक है। तो चौदह जून, जैसा कि आप सभी को पता होगा, मैंने यहाँ पे नोटिफिकेशन भी डाला था कि आपकी जो entrance exam की डेट है वो आपकी बढ़ा दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान से समझिएगा और आप अच्छी तरीके से तैयारी में जुड़ जाइए, ठीक है। तो एग्जाम आपका जब भी हो, इससे क्या होगा दोस्त, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा हो रहा है। फ़ायदा क्या हो रहा है यहाँ पे ध्यान से समझिएगा।
आप पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा दोस्त, इससे आपको गवर्नमेंट कॉलेज पाने में आसानी होगी। जितने आपको नंबर रहेंगे उतना ही अच्छा आपको कॉलेज मिलेगा, उतना ही अच्छे कॉलेज में आपको एडमिशन होगा, उतना ही अच्छा आपका प्लेसमेंट होगा, बाकी सब काम अच्छा होगा अगर आपका नंबर अच्छा है तो, ठीक है। इसलिए आप सब मेहनत करिए, घर में रहिए, अच्छे से पढ़िए, ठीक है, खूब मन लगा कर पढ़िए। यहाँ पे दोस्त क्वेश्चन को बात करते हैं तो यहाँ पे बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे बी को आंसर किया था उनका दोस्त यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्त टेस्ट सीरीज के अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे तो अगला क्वेश्चन है, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा। क्वेश्चन है, यदि x plus y plus z equal to छः और x y plus y z plus z x equal to ग्यारह, तो इतने का मान होगा x square plus y square plus z square का मान क्या होगा। तो जल्दी से दोस्त वीडियो को पॉज करिए और तुरंत आप क्वेश्चन को कॉपी पे नोट डाउन करके इसको सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। तो आशा करते हैं दोस्त आप सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। तो इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर आएगा, मैं यहाँ पे आंसर को पहले बता रहा हूँ, इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो आपका सी आएगा, चौदह इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है वो अपना क्वेश्चन को यहाँ पे मैच करा ले, उसका जो करेक्ट आंसर है इसका वो आपका सी होगा, चौदह इसका आंसर होगा। कैसे आया दोस्त, यहाँ पे बहुत बार entrance exam में आया हुआ क्वेश्चन है और ऐसे ही आपको entrance exam में भी देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हमें करना क्या है दोस्त, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, x plus y plus z का होल स्क्वायर, ठीक है। इसका हमें फार्मूला क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, इसका फार्मूला होता है x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. तो यहाँ पे मैं टू कॉमन कर ले रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा x y plus y z plus z x, ये हमारा फार्मूला हुआ, ठीक है। अब मुझे क्या कर रहा था, मुझे हमें इसकी वैल्यू, किसकी, x square plus y square plus z square की वैल्यू पता करना था। और ध्यान दीजिएगा हमें x plus y plus z की वैल्यू दे रखा है, अर्थात इसका वैल्यू दे रखा है और इसका वैल्यू दे रखा है। तो डायरेक्ट दोस्त मैं हमें कुछ भी नहीं करना है, मुझे डायरेक्ट यहाँ पे रख देना है। तो इसका हो जाएगा छः का स्क्वायर और x square plus y square plus z square को वैसे ही रखना है, दो इंटू कितना हो जाएगा ग्यारह, जो हमारा एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स की वैल्यू दे रखा है कितना ग्यारह। तो यहाँ पे करके देखते हैं दोस्त, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये आपका छः का स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू ये आपका क्या हो जाएगा x square plus y square plus z square plus two into इसका वैल्यू कितना आया था ग्यारह, ठीक है। इसका मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह दूना के बाईस और बाईस को आपको क्या करना है इधर भेजना है, तो इधर करेंगे दोस्तों ये आपका कितना हो जाएगा छत्तीस माइनस बाईस equal to x square plus y square plus z square. इसका दोस्तों यहाँ पे घटाएंगे तो ये आपका चौदह हो जाएगा और चौदह किसके बराबर हो जाएगा x square plus y square plus z square, तो इसके बराबर आ जाएगा। इसका दोस्त जो वैल्यू आ जाएगी वो आपकी चौदह हो जाएगी। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी है। जिस भी स्टूडेंट ने यहाँ पे सी को आंसर बताया है उनका दोस्त यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। ये दोस्त आपका यहाँ पे आठों क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। तो जिस भी जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे जुड़े हुए हैं जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में जाइए और आठ क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन को यहाँ पे सही किया कमेंट करके हमें जरूर बताइए। आशा करते हैं दोस्त आज की क्लासेस आपको पसंद आई हो। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्त तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में आप शेयर करना ना भूलिएगा, ताकि दोस्त सभी स्टूडेंट आपके जो स्टूडेंट मित्र हैं उनके भी पास क्लासेस का वीडियो दोस्त पहुंच सके और वे भी दोस्त entrance exam में अच्छे से अच्छे नंबर ला सके। धन्यवाद।